स्वागों थे आप सभी को हमारा चैनल आसिस इन एजुकेशन पर आज आपके लिए मैं आसिस लेकर आया हूँ एक न्यू भलाग आट रावरकेला आज हम घुमेंगे रावरकेला का एक अच्छा खुबसूरत साइलेंट प्लेस हनुवन बाटिका स्थान का नाम हनुवन बाटिका लेकिन दिखने के लिए मिलेगा बहुत सरा मंदीर और मंदीर में अधिश्टित देवा और देवियूं यही स्थान को हनुवन जी का सबसे ज़्यादा उच्चाई बिग्रह के लिए प्रसिद माना जाता है आज हम लोग आये हैं वही स्टेचू दिखने के लिए हनुवन बाटिका जाना से पहले आपको दिखाई दे रहा है कितना सारा सौप आप यहां से भग प्रसाद खरिद सकते हैं सो दोस्तों अब एंजय कीजिए यही प्लेस को व क्यष्स के माने बाट इस प्रस्व चोब थीज़ पता रधिने अग्ताछ NOँ मेजyes प्रस्टेस में भी अजय ठाल हम भो दो 다ता जो रो बंदेट शो जो जब खेयर बुटा जो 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 जब जो जो झायोंगे ड्राइबन का टूस्त प्रपप का बनार जो कि अरुगत श्रॉन झाली कि अबसे ही नहीं कि एम जादाब के शोड़ जब के जब में प्राप्पित प्रूब झाल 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 हनुमान जी का विग्रा के पास जाने से पहले दर्शन कीजिए सिप जी और माता पारबती को अब हम आ गए हैं स्टेचू के पास कितना उच्चाई है और सवराम्टिंग भी मज़ादार है दोस्तों आसेशिन एजुकेशन आप सभी का भ्लोग पर लेकर आया मतलब पुछत शिखने के लिए जरू मिलेगा एसे कुछ एंटरंस में ये पुछा जाता कि हनुमान जी का सबसे उच्चाई स्टेचू कहाँ पर उच्चाई कितना कहाँ पर कुछिन आएगा तो हम बल देंगे रावर केला लेकिन घुमने के लिए आकर भी उच्चाई ना जानकर एसे चले जाते लेकिन जहाँ भी जाना होगा उसी स्तान की बारे में जानना चाहिए हनुमान जी का स्टेचू का पिछे नीचे से लिखा हुआ है यही स्टेचू का उच्चाई 74 फीट 9 इंचेस और यही स्टेचू सिर्फी टोगू लख्मन स्वामी ने किया था इस स्टेचू वज इनागुरेटेड अन 23 फेबुरी 1994 अब हम घुमेंगे इसकी सोराउंडिंग्स एंड मजा लेंगे हनुमन बाटिका आकर यही स्तान को फिल करने से साइलेंट पता चलता है तो दोस्तों आएए और मजा लीजिये फिर मिलेंगे और एक व्लग पर विट आसेसिन एजुकेशन थेंग्यू